इंडिया की सबसे बड़ी राइडिंग जैकेट कमपनी जो की है सोल आइस उन्होंने मुझे बेजाए राइडिंग जैकेट तो चलो दोस्तों इसे अन्बॉक्स करते हैं दोस्तों यही जैकेट अन्बॉक्स करने के पहले मैं कुछ मेरा एक्सपिरियंस आपके साथ शेयर करना चाहती है जैसे कि मैंने शुरुआत में राइडिंग शुरू की तब मैंने लोकल कमपनी के नीगाड और एल्बो गाड लिये थे हेलमेट पहना करती थी और शॉर्ट रैड के लिए मैं जाया करती थी उसके बाद मैंने सुपर बाइट ली और लॉंग रैड शुरू किये लॉंग रैड शुरू करने के बाद कुछ राइडिंग कलब से मेरी मुलाकात हुई उनने मुझे सजिस्ट किया शिल्पा तो इतनी हेवी बाइट चलाती है तो तुझे हेलमेट और जैकेट दोनों भी अपडेट करने चाहिए और तब जाके मैंने एक अच्छा ब्रैंडेड हेलमेट भी लिया और उसके साथ लिया मैंने मेरा पहला राइडिंग जैकेट दोस्तों फाइनली मैंने जब राइडिंग जैकेट लेने का डिसाइड कर लिया तब मैंने मेरे जो फ्रैंड से उनको भी पूछा कहा से जैकेट लेना चाहिए और मैंने फीमेल जैकेट बहुत डूंडा अल्मोस्ट एक मैने तक मैंने बहुत जगर बहुत चॉप में डूंदा कई फीमेल जैकेट है की नहीं राइडिंग के लिए तो एक दुकान में मुझे मिला पर जादा से जादा मैंने जितनी शॉप डूंडे वहाँ पर मेल जैकेट बहुत जादा थी शायद से फीमेल जैकेट का मार्केट बहुत कम था पूने में मुंबाई में तो मुझे वह जैकेट खरीदने में बहुत दिक्कत आई उस वक्त मुझे बहुत खुच हुई एक शॉप में फाइनली मुझे मेरी साइज का और मन पसंद जैकेट मिल गया था दोस्तों बहुत डूणने के बाद फाइनली मुझे ये जो जैकेट है वो एक पूने की शॉप में मिल गया था जो कि फीमेल राइडर्स के लिए सूटेबल था कलर भी मुझे अच्छा लगा और फिटिंग भी था और ये लास्ट पीस था गाइस और मैंने फाइनली उसे बहुत अच्छा साथ दिया दोस्तों रीसेंटली मैं गोवा गई ती राइडर्मेनिया के लिए और सोलेस कमपनी का जो शॉप था वहाँ पे मैंने विजिट किया था तो उनकी जो मैनेजर्स थे उन्होंने मुझे देख लिया और बोला शिलपा ये जो आपका जैगेड़ वो भूल गए रहेंगे बट गाइस नहीं उन्होंने रीसेंटली मुझे बेजा ये जो फीमेल राइडिंग जैकेट उनका जो नया एडिशन है वो तो दोस्तों अभी हो गया अन्बॉक्सिंग अभी देखते हैं इस जैकेट में क्या-क्या फीचर से तो दोस्तों ये है फीमेल अडिशन राइडिंग जैकेट स्पेशली फोर लेडिज और इसके साथ आपको मिलते हैं ये वाटरप्रूफ जैकेट है इसके साथ है दो पॉकेट्स साइड पॉकेट्स जिसमें आप आपकी जो चीजे है वो सब रख सकते हो दो साइड यह रही main chain, adjustable stripe और यहाँ पे है touch button जो कि आपकी size के हिसाब से आप इसे adjust कर सकते हो और अंदर है आपके लिए protection जो आपके elbow को protect करता है और यहाँ पे है आपका shoulder protection guard है दोनों side पे है और hands design में देखा जाए तो यहाँ पे है adjustable stripe और थोड़ी से हवा जाने के लिए या फिर adjust करने क लिए आपको एक chain दिया गया है जो कि काफी useful होता है जब गर्मी होती है या फिर tight होता है तो अब तक था front view अब देखते हैं पीछे के side में क्या-क्या दिया है इस jacket में यहाँ पे देखा जाए तो back protection है पूरा और इसमें क्या दिया है इन्होंने चेक करते हैं वाव रेन कवर है यह यह एक्स्टर फीचर है पहले के मेरे जैकेट में नहीं था यह है अच्छे quality का रेन कवर दिया है सोलास ने जो कि आपको बहुत जोर की बारिशों में या लदाक राइड में बहुत काम आएगा उसके साथ ही दिया है आपको जो वेस साइड है आपकी उसे एजस्ट करने के लिए यह दो स्ट्राइब दिये है आपके वेस्ट के साइड के हिसाब से यह आपका जैकेट एजस्ट हो जाएगा अब देखते हैं इंसाइड व्यू क्या है जैकेट का और अंदर के साइड देखा जाए तो एक विंटर लाइनर गिया है और यह रहा अच्छी कॉलिटी का बैक प्रोटेक्टर है उसके बाद यहाँ पे भी इंटरनल आपको एक पॉकेट मिलता है उसके बाद यहाँ पे आ और इस जैकेट का जो विंटर कवर है वो डिटैचेबल है यह आप इसे निकाल सकते हो अभी तो फिलाल दूप का सीजन है तो मैं इसे पहले ही निकाल रही हूँ तो फाइनली यह रहा जैकेट तो दोस्तो अब तक आपने देखा इस जैकेट का अन्बॉक्सिंग वीडियो और एक 1st IMPRESSION मैंने आपको दिखाया इस जैकेट की क्या के फीचर से इस वीडियो में आपको मैंने दिखाया और इसका जो detail review है मैं अपने next वीडियो में जल से जल इसे experience करके पहन के आपके लिए जरूर लेके आऊंगे दोस्तों तो कैसा लगा ये वीडियो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो please give us thumbs up और अगर आपको ये female jacket खरीदना हो तो इसकी link में मेरे वीडियो की description box में दे दूँगी वहाँ पे आप जाके चेक कर सकते हो so last का female riding edition और अगर अब तक आपने इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो guys please subscribe करो bike my soul youtube channel को thank you see you in my next video bye bye take care